दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि कैसे आप किसी भी whatsapp की चैट को लॉक कर सकते हैं, उसे हाइड कर सकते हैं। किसी को भी पता नहीं चलेगा जो आपने चैट की है उसे आप whatsapp में ही छुपा सकते हैं। और अपनी छुपी हुई चैट को देखने के लिए यहाँ पे आपने सर्च बॉक्स में अपना पासवर्ड डाल लेना है। जो भी आपने पासवर्ड सेट किया होगा वो यहाँ पे आपने डाल लेना है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपना पासवर्ड यहाँ पे डाल लिया है Manish at the rate one two three. इस तरह से मैंने अपना पासवर्ड लगाया था। जैसे ही मैंने यहाँ पे सर्च बॉक्स में ये पासवर्ड डाला तो यहाँ पे अभी ऑप्शन मेरे सामने आ चुका है लॉक्ड चैट्स वाला। तो इस पे मैं जैसे क्लिक कर रहा हूँ, जैसे मैंने इस पे क्लिक किया तो जितने भी चैट मैंने whatsapp में छुपाए हुए थे सब यहाँ पे अभी आ चुके हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे छुपाए हुए चैट यहाँ पे अभी आ चुके हैं। जैसे मैंने सर्च बॉक्स में अपना पासवर्ड डाला तो आप ये कैसे कर सकते हैं, जिस भी चैट को आपने लॉक करना है या हाइड करना है उसकी चैट में आपने इस तरह से चले जाना है। इसके बाद आपने क्या करना है, उसके नाम के आगे टैप करना है। जैसे मैंने यहाँ पे उसके नाम पे टैप कर लिया। इसके बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है चैट लॉक वाला, तो इसे आपने यहाँ पे ऑन कर लेना है। तो अभी ये आपसे पूछ रहा है कि आपको इसको लॉक करने के लिए अपना फिंगरप्रिंट फोन का लगाना होगा। तो आपका फिंगरप्रिंट लगा हुआ आपके फोन में जरूर होना चाहिए। तो यहाँ पे आपने कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो इसके बाद आपने अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पे लगा लेना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट लगाते हैं तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपकी जो चैट है वो अभी लॉक हो चुकी है, इसमें टिक हो चुका है। तो जैसे आप यहाँ पे बैक करते हैं तो यहाँ पे आपको अपनी लॉक्ड चैट देखने के लिए मिल जाती है, लेकिन इससे अभी काम अभी पूरा नहीं बना है। कोई भी आपका whatsapp खोलेगा तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन उसे इस तरह से दिखेगा लॉक्ड चैट वाला, तो किसी को भी पता चल जाएगा कि आपने जो चैट है वो लॉक कर रखी है। अब हमें क्या करना है, इस लॉक्ड चैट को भी हाइड करना है, छुपाना है। तो इस पे आपने सबसे पहले तो क्लिक कर लेना है और दोबारा से आपने फिंगरप्रिंट अपने फोन का इसमें लगा लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे फिंगरप्रिंट अपना लगाते हैं तो आपकी जो भी लॉक्ड चैट है वो देखने के लिए मिल जाती हैं। जो जो भी चैट आपने लॉक की है सब यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती हैं। आपने यहाँ पे क्या करना है, ऊपर की साइड थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है। थ्री डॉट पे जैसे क्लिक करते हैं तो आपने चैट लॉक सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है हाइड लॉक्ड चैट, तो इसे आपने सबसे पहले तो ऑन कर लेना है। तो कुछ इस टाइप का आपको इसके बाद दिखाई पड़ता है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है क्रिएट सीक्रेट कोड वाला, तो यहाँ पे क्रिएट सीक्रेट कोड वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है और यहाँ पे एक पासवर्ड अपने मन से आपने सेट कर लेना है। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने मन से कोई एक पासवर्ड इसमें सेट कर लिया है। पासवर्ड डालने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। दोबारा से आपको वो पासवर्ड डालने के लिए बोल रहा है, मतलब दो बार आपने अपना पासवर्ड डाल लेना है। दो बार पासवर्ड डालने के बाद डन वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं जैसे ही आप यहाँ पे बैक करते हैं तो आपका जो वो वाला फोल्डर है लॉक चैट वाला वो अभी यहाँ से हट चुका है और आपकी जो सारी चैट है वो हाइड हो चुकी है।
अगर आपको अपनी हाइड की हुई चैट देखनी है तो यहाँ पे आपने सर्च बॉक्स में अपना पासवर्ड कुछ इस तरह से डालना पड़ेगा। जैसे मैंने यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल लिया है तो यहाँ पे अभी मेरी लॉक्ड चैट वाला एक ऑप्शन ये वाला देखने के लिए मिल गया है। इस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो जितने भी चैट मैंने यहाँ पे लॉक किए हैं, हाइड किए हैं, सब यहाँ पे मेरे को देखने के लिए मिल जाते हैं। तो इसके बाद मैं इसके अंदर जाके इससे चैट कर सकता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप भी whatsapp के अंदर ही किसी भी कॉन्टैक्ट की चैट को हाइड कर सकते हैं, उसे छुपा सकते हैं। धन्यवाद।